Hello friends, welcome to Java Tutorial Series Dear friends, आज के इस lecture में हम packages के बारे में step by step समझेंगे तो इस lecture को आप last moment तक watch करें definitely आपको packages के बारे में बहुत अच्छी जानकरी हो जाएगी तो चलिए start करते हैं सबसे बहले बात करते हैं कि Java में package किसे कहते हैं Classes, Interface और सब packages के group को हम package कहते हैं package के types क्या होते हैं तो basically package के two types होते हैं जो पहला type होता है उसे building package कहते हैं ऐसे packages जो Java API की insight होते हैं वो building packages कहलाते हैं वहीं दूसरा type जो है वो है user defined packages ऐसे packages जो user खुद create करता है उन्हें user defined packages कहते हैं building package कौन-कौन से हो सकते हैं जावा लाइब्रेरी के इंसाइट तो यहाँ पर बहुत सारे packages होते हैं जिन में उसे कुछ के name दिये हुए हैं Java, LNG, AWT, JavaX, Swing, Net, IO, Util, SQL इनके अलावा भी और भी packages Java Library के इंसाइट आपको मिलेंगे Java documentation क्या होता है और उसको किस तरीके से हम अपनी programming के लिए use करेंगे इसके लिए भी मैं आगे एक lecture बनाऊँगा उसे भी आप watch करिएगा बहुत अच्छे से समझ में आएगा User Defined Package की बात करते हैं जब user खुद एक package create करता है तो वो User Defined Package क्या है Java Packages के advantage क्या है क्यों packages हम बनाते हैं तो सबसे पहला advantage है कि package की help से आप classes की library create कर सकते है ताकि classes को बहुत अच्छे से व्योस्तित रखा जा सके दूसरा advantage है हम package की help से classes का जो naming problem है वो solve कर सकते हैं यानि कि different package में आप same name की class बना पाएंगे तीसरा advantage जो है वो यह है कि आप package की help से classes और interface को easily maintain कर सकते हैं इन सभी advantage के live example बना कर मैं आपको आगे आने वाले lectures के insight समझाऊँगा तो उन्हें आप watch करिएगा आपको package बहुत बेटर तरीके से समझ में आ जाएगा और आप अपनी programming के insight package का use बहुत अच्छे से कर पाएंगे एक diagram के basis पर समझने की कोशिश करते हैं कि java library के insight package को किस तरीके से arrange किया गया है सबसे पहला package यहाँ पर बनाया हुआ है java उसके insight सब packages बने हुए हैं lng, util और awt वहीं lng package के insight classes की बात करें तो system name की class है string name की class है इनके अलावा और भी बहुत सारी classes होती हैं यहाँ diagram में दो classes दी वहीं आपको समझाने के लिए वहीं util sub package की बात करें तो उसके insight दो classes यहाँ पर array list और map है वहीं awt sub package की बात करें तो उसके insight button name की class है तो dear friends इस lecture के insight हमने package के बारे में basic information आपको दिया I hope कि आपको information समझ में आई होगी फिर भी अगर कोई दिक्कत है तो description में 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 whatsapp का link है वहाँ पर आप उससे discuss कर सकते हैं मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए बाई बाई